नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों देखिए, चाहे कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी हो या जीवन की कोई भी चुनौती हो, हमें शांत दिमाग से उस चुनौती से निपटने के लिए प्रयासरत रहना है एवं डरना तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यदि हम जंगल में डरेंगे तो जंगल में ही मारे जाएंगे। एवं जंगल प्रतीक है दोस्तों जीवन की चुनौतियों का, और पूरा जीवन एक चुनौती ही है। तो उस चुनौती को स्वीकार करते हुए बिना डरे हुए देखते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण पहला क्वेश्चन की 28 फरवरी 2021 को श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty one द्वारा ब्राजील के अमेजोनिया वन सहित कुल कितने उपग्रहों का सफल परीक्षण किया गया दोस्तों? तो कुल टोटल 19 उपग्रहों का सफल परीक्षण किया गया दोस्तों। और उस देखिए उस 19 में से 13 अमेरिका के थे, 13 यूएसए यानी अमेरिका के थे, और एक हो गया ब्राजील का अमेजोनिया वन, और बाकी सब इंडिया के थे। और उसमें सबसे महत्वपूर्ण था सिंधु नेत्र, भारत का सिंधु नेत्र। तो सिंधु का मतलब देखिए सागर का पर्यायवाची होता है, सिंधु नेत्र मतलब देखना। तो सागर में युद्धपोत की निगरानी करेगा, युद्धपोत वगैरह जो जाते हैं तो उनकी निगरानी करेगा। साथ ही क्या करेगा कि चाइना प्लस पाकिस्तान के सीमावर्ती क्षेत्रों की भी निगरानी कौन करेगा? सिंधु नेत्र। और सबसे महत्वपूर्ण देखिए दोस्तों एक एजेंसी है N S I L, new space India limited, N S I L ये इसरो की व्यावसायिक शाखा है, यही विदेशों से भारत के लिए समझौते कराती है जो उपग्रह प्रक्षेपित किए जाते हैं। और इसरो आप जानते हैं कि उन्नीस सौ उनहत्तर में गठन हुआ था, मुख्यालय इसका बेंगलुरु कर्नाटक में है। और तो इतना महत्वपूर्ण याद रखना है, सिंधु नेत्र को याद रखना है, और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यानी कि एन एस I L को याद रखना है, और अमेजोनिया फर्स्ट को याद रखना है। कुल 19 थे, 19 में से 13 अमेरिका के थे। इन सभी बातों को याद रखना है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि यूनेस्को की विश्व विरासत शहर सूची में दिसंबर 2020 में किसे शामिल किया गया दोस्तों? तो इस शामिल दो को किया गया था, ग्वालियर को, ओरछा को। आंसर हो जाएगा सी। और देखिए दोस्तों जब भी ग्वालियर का जिक्र आए तो सीधा सा है कि वहाँ तानसेन जी का मकबरा है, प्लस झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जी का मकबरा है, और क्योंकि यहीं पे लड़ते हुए शहीद हुई थी, तो ये दो लोगों का मकबरा ग्वालियर में है। तो अब यूनेस्को की विश्व विरासत शहर सूची में भारत के कितने शहर शामिल हो गए हैं? तो टोटल हो गए हैं भारत के 40 शहर शामिल हो गए हैं।
और यूनेस्को की स्थापना भी ध्यान में रखना है, तो कब हुई थी? 1945 में हुई थी। भारत कब सदस्य बना था? भारत बना था उन्नीस सौ छियासी को, उन्नीस सौ छियालीस को, 46। और 1945 में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में दो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, इनको भी याद रखना है। सबसे महत्वपूर्ण है कि जून 1945 में, जून 1945 में वेवल योजना आई थी, वेवल योजना आई थी। दूसरा क्या हुआ था कि वेवल योजना के लगभग 10 दिन बाद ही शिमला समझौता आया था 1945 में ही। तो इन दोनों को याद रखना है। और बस देखते हैं अगला क्वेश्चन जल्दी से कि अंतर्राष्ट्रीय ग्लोबल की टीम ने किसे विश्व का दूसरा, विश्व का दूसरा सबसे श्रेष्ठ टाइगर रिजर्व घोषित किया दोस्तों? तो किया है कार्बेट नेशनल पार्क को। कार्बेट नेशनल पार्क सबसे महत्वपूर्ण तो मतलब यही हो जाएगा कि ये कहाँ पे है, तो ये है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में दोस्तों एक क्वेश्चन है, एक बार ये पूछा है कि किस नदी के किनारे है, तो कार्बेट नेशनल पार्क से रामगंगा नदी बहती है, इसे भी ध्यान रखना है। और देखिए भारत का एक प्रथम है नेशनल पार्क, यानी सबसे पहले इसी का निर्माण हुआ था, तो वर्ष था 1936 दोस्तों, यानी 1935 का जब एक्ट आया उसके एक साल बाद ही 36 में बन गया था। कार्बेट एक व्यक्ति थे, उन्हीं के नाम पे Jim Corbett national park Uttarakhand, Uttarakhand के नैनीताल एवं पौड़ी गढ़वाल क्षेत्रों में है। यहाँ से नदी बहती है रामगंगा, 1936 में बना था। सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों की 1973 में यहीं से प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ। 1973 में टाइगर को बचाने के लिए प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ 1973 में। तो इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि ओएनजीसी द्वारा, ओएनजीसी भारत का पहला भूतापीय विद्युत परियोजना जियोथर्मल एनर्जी प्रोजेक्ट कहाँ स्थापित करेगी? तो करेगी लद्दाख में। लद्दाख का एक क्षेत्र है पूगा, वहाँ का एक लोकल जगह है पूगा, तो उसी पूगा जगह पर स्थापित करेगी। सबसे महत्वपूर्ण कि अभी मतलब ये शुरुआती चरण में है, लेकिन 2022 के अंत तक ये यहाँ से बिजली उत्पादन शुरू हो जाएगा 2022 के अंत तक। और यहाँ कितनी है तो बहुत ज़्यादा यहाँ से बिजली उत्पादन की संभावना है, लगभग 100 मेगावाट भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा दोस्तों कहाँ? पूगा लद्दाख। और सबसे महत्वपूर्ण है कि कौन कंपनी, तो ओएनजीसी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दो, दोस्तों जल्दी से कि अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के खाद्य एवं कृषि संगठन तथा आर्बर डे फाउंडेशन द्वारा शहरी वनों के विकास और रख रखाव की प्रतिबद्धता के लिए 18 फरवरी 2021 को किसे 2020 tree city of the world 2020 tree city of the world का पुरस्कार दिया गया, घोषित किया गया। तो दोस्तों वो देखिए हैदराबाद को किया गया था। कौन सा शहर? हैदराबाद को। ये फैक्चुअल है। देखते हैं अगला क्वेश्चन जल्दी से दोस्तों की अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स 2020 में पहला स्थान किसका है दोस्तों? तो पहला स्थान है उड़ीसा का। दूसरा स्थान किसका है? महाराष्ट्र का है। तीसरा स्थान किसका? छत्तीसगढ़ का है। नागालैंड का कौन स्थान है? अंतिम, उनतीसवां अंतिम स्थान नागालैंड का है। और देखिए प्रजा फाउंडेशन है महाराष्ट्र की, प्रजा फाउंडेशन महाराष्ट्र की है, तो उसने ही इसको इंडेक्स को बनाया है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन जल्दी से कि बुक सगी बैन के लिए बुकर पुरस्कार 2020, बुकर पुरस्कार 2020 किसे दिया गया दोस्तों? तो ये दिया गया है डगलस स्टुअर्ट को। पूछ दे कि 2019 के लिए बुकर पुरस्कार 2019 के लिए किसे दिया गया है? तो दिया गया है एटवुड एवं एवारिस्टा को दिया गया 2019 के लिए। और देखिए अवनी जोशी जो हैं, दोषी जो हैं, ये भारत की महिला हैं लेकिन रहती हैं दुबई में, और उनकी बुक का याद रखना है, बुक का नाम है बर्न्ट शुगर, शुगर। तो इनकी बुक है बर्न्ट शुगर, ये भी मतलब नामांकित थी बुकर पुरस्कार 2020 के लिए, लेकिन मिला किसे? डगलस स्टुअर्ट को। बुक का नाम है सगी बेन। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों जल्दी से कि फ्रेंच ऑर्डर ऑफ मेरिट सम्मान किसे मिला है? फ्रेंच ऑर्डर ऑफ मेरिट सम्मान किसे मिला है? तो मिला है रोहिणी गोडबोले जी को। French order of the merit सम्मान और रंजीत सिंह दिसाले, रंजीत सिंह दिसाले को ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है। मिलग्राम एवं विल्सन को इकोनॉमी का नोबेल मिला है 2020 का। किस लिए? तो नीलामी के सिद्धांतों में सुधार लाने तथा इसके लिए नया प्रारूप बनाने के लिए। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन जल्दी से कि कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने पाँच जनवरी 2021 को किया, जो साढ़े चार सौ किलोमीटर लंबी है। इसे किस कंपनी ने बनाया दोस्तों? तो सबसे महत्वपूर्ण है गेल। गेल ने इसे बनाया है। ये देखिए, और ये चारों हैं महारत्न कंपनी, लेकिन बनाया किसने है? गेल ने। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि 10-11 जनवरी 2021 को महिला एयर इंडिया पायलट टीम की सबसे लंबी सीधी उड़ान कहां से कहां तक हुई दोस्तों? तो हुई थी सैन फ्रांसिस्को और बेंगलुरु के बीच में। तो देखिए इसकी सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि इसमें चार जो महिलाएं थीं पायलट थीं, यानी कि चार महिलाएं पायलट थीं, यानी कि जितने भी महिलाएं थीं वो सभी पायलट थीं, चार महिलाएं पायलट थीं। और इनका नेतृत्व जोया अग्रवाल जी ने किया था। जोया अग्रवाल, इनको याद रखना है। और सभी पायलट जो थे वो महिलाएं थीं, इनको भी याद रखना है। जोया अग्रवाल प्लस तीन और महिलाएं थीं और ये सभी लोग पायलट थीं, इसमें पुरुष कोई सदस्य नहीं था। तो ये पहली बार ऐसा हुआ था, इसलिए याद रखना है। हो सकता है क्वेश्चन पूछ दें। तो आज इतना ही दोस्तों, मिलते हैं बहुत ही जल्द अगली वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।